नमस्कार, आज हम आपको बताएंगे कि bullet train जो भारतवर्ष में आने वाली है उस पूरी ट्रेन में कितनी मोटरें होती हैं और एक मोटर की कितनी रेटिंग होती है और पूरी कितनी Horse power की मोटरें होती हैं। हम बता दें आपको कि bullet train में कोई इंजन नहीं होता, इंजन उसमें डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। मतलब वो जो मोटरें हैं बहुत सारी, वो कई बोगियों में लगी रहती हैं थोड़ी थोड़ी करके, उसी तरह से जैसे मेट्रो ट्रेन में लगी रहती है मोटरें। अब जो भारत उसमें bullet train आ रही है उसकी क्या खासियतें हैं? ये जो टेक्नोलॉजी है वो ई फाइव सीरीज शिनकानसेन है। जो एसी सप्लाई है ट्वेंटी फाइव के वी ए सी। इसमें जो मोटर लगी होती हैं वो 300 किलोवाट की होती हैं। एक मोटर की पावर होती है 300 किलोवाट और वो A C three phase traction motors होती हैं। और टोटल पावर 9600 किलोवाट, ये करीब आएगा 12870 Horse power. अब देखिए, एक मोटर 300 किलोवाट की है और टोटल पावर है 9600 किलोवाट, तो करीब 32 मोटर लगेंगी इस पावर को लाने के लिए। ये 32 motors कई कोचेज में डिस्ट्रीब्यूट होंगी और उसमें शुरू में 10 कोचेज होंगी, बाद में बढ़ा सकते हैं। उसके बाद ये स्टैंडर्ड गेज होता है, पटरी के बीच की चौड़ाई। जो बड़ी ट्रेन है वो ब्रॉड गेज में चलती हैं। इसकी जो कार की बॉडी है वो एल्यूमिनियम एलॉय है। जो मेट्रो ट्रेन है उनकी बॉडी भी एल्यूमिनियम एलॉय से बनी होती है। अब जो bullet train आएगी उसकी अधिकतम स्पीड है 320 किलोमीटर पर आवर। और जब ट्रेन ये शुरू करेगी तो 320 किलोमीटर तक पहुंचने में उसको करीब 320 सेकंड लगेंगे और ये 18 किलोमीटर चल चुकी होगी। 18 किलोमीटर चलने के बाद ये फुल स्पीड पकड़ेगी, अगर इतनी स्पीड पे हम चला रहे हैं तो। अब चूंकि bullet train बहुत तेज़ चलती है तो इसमें और भी सेफ्टी फीचर होते हैं। उदाहरण के तौर पर मान लीजिए कोई बाहर प्रॉब्लम है, जैसे साइक्लोन या भूकंप, तो सेंसर लगे होते हैं। मुझे नहीं पता भारत में ये होंगे कि नहीं होंगे। ये ट्रेन के बाहर होते हैं, ज़मीन पर या समुद्र के किनारे, तो वो प्रॉब्लम सेंस करते हैं, सेंस करके सिग्नल पावर स्टेशन को भेजते हैं। पावर स्टेशन जो ट्रेन वालों का होता है, तो वो ट्रेन की सप्लाई रोक देते हैं और ये ट्रेन को पता चल जाता है, तो bullet train में इमरजेंसी ब्रेक लगा दिया जाता है और ट्रेन थोड़ी देर के बाद रुक जाती है।
बगैर रुकते रुकते भी कई किलोमीटर चल लेती होगी वो। अब आज यहीं समाप्त करते हैं। जय हिंद।